Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों। एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज मैं बनाने वाली हूँ मटर पुलाव। जी हाँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारे ये मटर पुलाव बनेंगे और बनाना बहुत आसान है। तो चलिए फिर देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसे अपने घर पर आसानी से किस तरह से बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, फ्लेम ऑन करके मैंने पैन रख दिया है। डालेंगे इसमें एक बड़ा चम्मच देसी घी। जी हाँ, देसी घी में पुलाव बनाइएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वैसे तो आप ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन देसी घी का फ्लेवर अलग ही आता है, बहुत बढ़िया खुशबू आती है फ्रेंड्स, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो जैसे ही घी गर्म होता है, डालते हैं इसमें दो चुटकी हींग। तो हींग से भी बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। और ये मैंने लिए हैं खड़े मसाले, जिसमें तेज पत्ता दो, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, लौंग, काली मिर्च और एक चम्मच जीरा। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से घी में फ्राई करेंगे। इनका फ्लेवर भी बहुत बढ़िया आता है पुलाव में। तो अब डालेंगे इसमें कटी हुई हरी मिर्च। ये टेस्ट के अकॉर्डिंग है फ्रेंड्स, मैंने तीन चार इसमें ऐड कर दी हैं। ऑयल में भुनने से जो इनका तीखापन है ना, वो बहुत ही खिल कर बाहर आता है। तो इस तरह से आप इसे ज़रूर फ्राई कीजिएगा। अब डालेंगे इसमें हम प्याज। तो प्याज को मैंने लंबाई में कट किया है, एक बड़ा प्याज है। मिक्स करते हुए इसे अच्छी तरह से भून लेंगे जब तक इसका कच्चा फ्लेवर बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए और हल्का सा कलर ना चेंज हो जाए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो अब मैंने इसमें डाल दिया है एक बड़ा चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट। आप कट करके भी लहसुन अदरक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे भी अच्छी तरह से भून लेंगे जब तक जिंजर गार्लिक का भी कच्चा फ्लेवर ख़त्म ना हो जाए। तो लीजिए, अब हम मसाला हमारा अच्छी तरह से भून चुका है। अब डालते हैं इसमें एक कप के करीब बिल्कुल फ्रेश मटर। आप फ्रोज़न मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे भी हमें अब कुछ मिनट के लिए, यानी एक दो मिनट के लिए भुनना है, ताकि जो मटर है हमारे थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। तो साथ में ही मैं डाल दूंगी इसमें एक कटा हुआ टमाटर। टमाटर से भी बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है पुलाव में। अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अदरवाइज़ स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन बढ़िया लगेगा पुलाव में ये। और इसे हम डालेंगे अब साथ में ही मसाले। तो मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दिया इसमें एक चम्मच के करीब नमक, आधा चम्मच डाल दिया लाल मिर्च का पाउडर, ये है गरम मसाला। बस इतने ही मसाले मैं ऐड करूँगी इसमें, और इन्हीं से ही बहुत ज़बरदस्त फ्लेवर आता है। तो मिक्स करते हुए इसे कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे ताकि ये आपस में अच्छी तरह से भून जाए और मिक्स हो जाए। तो ये देखिए, मटर भी हमारे थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं और टमाटर भी हमारे थोड़े से पक गए हैं। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो जितना हम चावल का इस्तेमाल करेंगे उससे डबल हम पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने डेढ़ गिलास गिलास लिया है, डेढ़ गिलास के करीब मैं चावल का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो मैंने इसमें तीन गिलास पानी ऐड कर दिया है। अब इसमें आने देंगे बढ़िया सा बॉयल, उसके बाद हम इसमें चावल ऐड करेंगे। तो देखिए बॉयल आना स्टार्ट हो चुका है ना। तो अब हम डाल देंगे इसमें कटा हुआ हरा धनिया काफ़ी सारा, मिक्स कर देते हैं इसे अच्छी तरह से। आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत ही बढ़िया लगेगा पुलाव और झटपट से बनने वाला है, ज़्यादा समय इसमें नहीं लगेगा। तो ये डालती है मैंने इसमें धुले हुए चावल, तो डेढ़ गिलास के करीब चावल थे। मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से। और फ्रेंड्स अब इसमें आने देंगे एक और बढ़िया बॉयल और उसके बाद हम फ्लेम कर देंगे लो और उसमें चावल को पकने देंगे। तो देखिए बॉयल आ चुका है, तो मैंने कवर कर दिया है। और देखिए बातों बातों में हमारे चावल भी पक गए हैं। एक बार इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि सभी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएं। तो चावल हमारे लगभग अच्छी तरह से बन चुके हैं। तो फ्लेम मैंने ऑफ कर दी है। तो करते हैं इसकी प्लेटिंग। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म मटर पुलाव हमारा बिल्कुल तैयार है। आप देख रहे हैं ना, और खुशबूदार पुलाव बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही है, मेरे मुंह में तो आ रहा है पानी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए। पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए। फिर मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए।